हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N Note one Android mobile phone में कलर इन्वर्जन सेटिंग को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद किस तरीके से काम करती है मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको नीचे की साइड में एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन मिल जाएगा। एक्सेसिबिलिटी पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको कलर इन्वर्जन का ये ऑप्शन मिल जाता है। इसे आपको सामने वाले बटन को आपको सिलेक्ट करना है। इस तरीके से ये सेटिंग जो है इनेबल हो जाएगी और यहाँ पर जो है एक्सेसिबिलिटी का ये जो बैकग्राउंड पेज है ये ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पे चलते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल के होम स्क्रीन पर हम आ चुके हैं। ये मैंने एग्जांपल के लिए होम स्क्रीन पर ले लेकर आया हूँ, लेकिन ये सेटिंग जो है पूरे आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स में अप्लाई होगी, ठीक है, इनेबल होने के बाद। तो आप ये मेरे मोबाइल की जो आइकन्स है ये आप देख सकते हैं। जो मोबाइल की जो आइकन होते हैं, जो शेप होती है उसके जो वो शेप होती है उसको हाईलाइट कर रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर ये सभी के सभी, जैसे कि ये क्रोम हो गया, क्रोम के अंदर का ये जो है ट्विटर का, ठीक है, ये सभी जो है इस तरीके से हाईलाइट करने लग जाता है। तो ये कलर इन्वर्जन सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से आपकी ये काम करती है, ठीक है। तो आप इस सेटिंग को इनेबल करके इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, और चाहे तो आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं इस इस तरीके से, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ, काफ़ी सारे लोगों को ये सेटिंग ढूँढने में प्रॉब्लम आती है, तो आप इस सेटिंग को अपने फ़ोन में ईजिली आप ढूंढ सकते हैं। मैं आपको इसका एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद सबसे ऊपर आप देख सकते हैं सर्च सेटिंग, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में लिख देना है कलर इन्वर्जन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो है कलर इन्वर्जन यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए कलर इन्वर्जन का ऑप्शन नीचे की साइड में शो हो गया है। इसे आप सिलेक्ट करेंगे तो आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली जो है कलर इन्वर्जन की सेटिंग में लेकर आ जाएगा। और ये एकदम शॉर्टकट तरीका है, ठीक है। पहला जो प्रोसेस मैंने बताया था वो आपको स्टेप बाय स्टेप बताया था, लेकिन ये दूसरा तरीका जो है शॉर्टकट है, ठीक है। ये डायरेक्टली कलर इन्वर्जन की सेटिंग में आपको यहाँ पे आपका फ़ोन लेकर आ जाएगा और यहाँ से आप जो है कलर इन्वर्जन की सेटिंग को इनेबल या डिसेबल भी कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं सेटिंग को अपने Micromax I N Note one Android mobile phone में।